क्यारिबेन आइसलेंड ग्रूप जो 13 आइसलेंड का ग्रूप है इन में से बड़े आइसलेंड को इंटरनेशनल लेवल पर देश का दर्जा मिला आज के वीडियो में क्यारी बेन के तिसरे सबसे बड़े आइसलेंड मतलब तिसरा सबसे बड़ा देश हेती के बारे में बात करेंगे देश का नाम सुनने के बाद आपके मन में यही सवाल आये होगा इससे पहले तो हमने देश का नाम नहीं सुना इंडिया, जपान, अमेरिका, आस्ट्रेलिया, रशिया, ये तो हम सबको पता है लेकिन मैं आपको वही बताऊंगा जो आपको पता नहीं देश का पुरा एरिया 27,750 केर किलोमेटर का है जो क्यारी बेन का तिसरा सबसे बड़ा आइसलेंड है देश की बॉर्डर सिर्फ डॉमिनिकन रिपबलिक से जुड़िये बाकी तीनों तरप समुन्दर और मासागर देखाई देता है अधिकारी तोर पर रिपबलिक ओफ हेती कहा जाता है आज के समय में देश के आबादी एक करोड चौदा लाके इन में से 55 प्रतिशत लोग, रोमन कैतोलिक, 11 प्रतिशत एरिलिजन और बाकी के लोग उडू धर्म का हिस्सा है जो 16 वी और 19 वी शताबदी के बीच एप्रो हेतीयन समुदाई से बन गया था इनसानोंने रहने के लिए जमिन का एक भी टुकडा नहीं चोड़ा जहापर भी चोटासा आइसलेंड दिखा, वहापर इनसानी बस्तिया बढ़ गई लेकिन आज की आधुनिक दुनिया में एक जग़ ऐसी है, जहापर एक भी इनसान नहीं रहता हेती से कुची दूरी पर नवासा नामका एक चोटासा आइसलेंड है, जिसे लेकर सव्युक्ते राज्य अमिरिका और हेती के बीच तनाव बढ़ गया साल 1857 में अमिरिका ने नवासा को अपना हिस्सा बताया था, लेकिन हेती के सविदान के तर्थ 1864 में नवासा आइसलेंड हेती का बन गया अइसा कहा गया देश की राजदानी का नाम पोर्टू प्राइन से, अकेले राजदानी में 29,87,000 लोग रहते है इतिहास में एक समय इसा था, जब देश फ्रेंच कॉलनी का हिस्सा था उस समय सेंड डोमिंग नाम का एक बड़ा फ्रेंच सामराज था, पोर्टू प्राइन्स उसकी राजदानी थी 2023 में यही शहर देश की राजदानी बन के टिका है हमारे देश को इंडिया कहा जाता है, और इंडिया नाम इंडस सिविलाइजेशन और इंडस रिवर से संबन्धी थे उसी तरह हेती नाम का इतिहास और हेती का मतलब क्या है 2024 में इस चोटे से आइसलेंड पर धक्षिनी अमिरिकन ताइनो नाम के लोगों की कॉलनी थी उस समय क्रिस्टोबस कोलंबस आइसलेंड पर आया था, उसे लगा शायद भारत या चाइना की बस्ती होगी उसने आइसलेंड को ला इसला इस्पानोला नाम देया जिसका मतलब है स्पैनिश आइसलेंड लेकिन स्पैन सामराज्य जादा समय तक नहीं टिक पाया जैसे ही खत्म हो गया देश को उसके पुराने नाम से जाना गया एती लैंड ओप माउंटन मतलब एती पहाडों की भूमी इन परवत शिकर के आधार पर देश को हेती नाम मिला देश के आजादी की लड़ाई मतलब हेती वार ओप इंडिपिंडन्स 21 अगस 1791 और 1 जन्वरी 1804 तक चला मतलब 12 सलुतक देश आजादी की लड़ाई लड़ता रहा वैसे चोटे से आइसलेंड पर ऐसा कोंसा देश था जो हेती को अपना गुलाम बनाना चाहता था या उसकी भूमी को हड़पना चाहता था तो इसका जवाब है फ्रांस देश के लोगों ने लैटिन अमिरिका में पहला सोतंत्र देश बनने के लिए ब्रिटीज, फ्रेंच और स्प्यानिस सेना के साथ लड़ाई लड़ी थी उस समय ताइनो नाम के लोग अपना जिवन आराम से जी रहे थे उनको नोकरी का लालज देकर सोनी के खानों में काम करवाया और कुछ समय के लिए स्वधेशी लोग स्पेन के गुलाम बन गए स्पेन के बाद फ्रेंच ने यहाँ पर कॉलनी बना कर अपना सामराज्य तो बढ़ाया था लेकिन 1804 में सभी फ्रांसे सी देश छोड़कर चले गए आज के समय हेती की अधिकारिक भाषा फ्रेंच और क्रियोले जहाँ पर फ्रेंच बोली जाती है उस देश को फ्रेंको पोन कहा जाता है लेकिन हेती को फ्रेंको पोन नहीं कहा जाता क्यूकि देश की 95 प्रतिशत आबादी आपरीकने और बोलने के लिए फ्रेंच के बजाए क्रियोल बाषा का इस्तिमाल करती है देश में बोली जाने वाली फ्रेंच भाषा फ्रेंच सामराज्य का असर था नहीं तो लैटिन अमेरिका में फ्रेंच कोन बोलेगा अगर आप अमेरिका का कोलोराडो राज्य गुमोगे तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा गौस्टाउन देखने को मिलेगे वैसे पुरे अमेरिका में कई न कई गौस्टाउन मवजुदे अईसे घर जहाँ पर कोई इंसन नहीं रहता, सालों से बंद पड़ेवे घर लैटिन अमेरिका के हेती देश में कोई ऐसी डरावनी घटना नहीं गटी लेकिन कुछ जगा ऐसी है जो किसी भूतिया जगा से कम नहीं अगर आपने पिरेट्स आप क्यारिबियन मुयु देखी होगी तो टोटूर का आइसलेंड और उसके समूदरी डकेती की बारे में थोड़ा भूत पता होगा असल में कहानी कोई फिल्मी जादू नहीं है बलकि रियल लाइप में बे हेती के टोटूर का आइसलेंड पर कुछ समूदरी लुटोरों ने अपना खाजाना चुपा के रखाता कहा जाता है कि आज भी ब्लैक बेर्ड नाम का भूत उस खाजाने की रक्षा करता है दोस्तों चोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजे और शेर कीजे मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टोपिक के साथ